दोस्तों स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल जै बारत जै रेन में दोस्तों आज इस वीडियो में उत्तर प्रदेश के 22 बड़े रेल्वे जंक्शन्स के बारे में बताएंगे रेल्वे जंक्शन्स में नंबर आफ प्लेटफॉर्म्स, ट्रेंस, ट्रैफिक, पैसेंजर्स, ट्रेंस, ओरिजिनेटिंग, एंड टर्मिनेटिंग, वहां की साफ सफाई की विवस्था रेल्वे स्टेशन की रेटिंग और अनमानुकों के अधार पर ये रेंकिंग बनाई है उत्तर प्रदेश में रेल्वे का बहुत घना नेटवर्क है तो प्रदेश के लगबग हर शेहर में एक रेल्वे स्टेशन है और हर स्टेशन का अपना अलग महत्वे और अगर आपके शेहर का इस्टेशन वीडियो में मिलता है तो खुशी जायर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो दोस्तों सबसे पहले 22 में नंबर पर रैंकिंग में आता है राइबरेली जंक्षन लखनاؤ राइबरेली बनारस एवन लखनाव राइबरेली प्रयाग्राज रेल मार्क पर रैवरेली शेहर में स्थेद एक प्रमक रैलिवे जंक्षन है यहाँ एक terminated platform सहित कुल 6 platforms हैं बहुत सी प्रमुक ट्रेनें यहाँ से पास होती हैं 2021 पाइस में remodeling के परश्चात rivalry junction उच इस्तरिये सोवेधाओं से परिपोन हो गया है रैंकिंग में अगला स्थान है मेरट city junction का मेरट शेहर का प्रमुक railway junction है मेरट city junction दिल्ली सहरनपुर rail mark पर इस्थेत है यहाँ कुल 5 platforms हैं देरदोन शताबदी समयत यहाँ से बहुत सी प्रमुक ट्रेनेंग उजरती है मेरट city junction हापुर junction से भी linked है रैंकिंग में अगला स्थान आयोध्या कैंट junction गए लखनो वनारस section पर इस्थेत अयोध्या कैंट junction का पुराना नाम फैजवाज junction था यहाँ 5 platforms है सुल्तानपुर से एक rail mark अयोध्या कैंट junction में आकर मिलता है रैंकिंग में अगला स्थान आता है हापुर junction हापुर junction मुरदवा दिल्ली rail mark पर इस्थेत है यहाँ 5 platforms है बहुत सी प्रमक्टेने यहाँ से गुजरती है हापुर junction में मेरट से एक rail mark और बुलंच चेर से एक rail mark आकर मिलता है अगला स्थान है इटावा junction इटावा junction दिल्ली कानपुर में लाइन पर इस्थेत है यहाँ 5 platforms है इटावा junction में एक rail mark मैनपुरी से और एक rail mark गौलियर से आकर मिलता है अगला स्थान आता है शैजानपुर junction शैजानपुर junction मुरादवाद लखनो मुख rail mark पर इस्थेत है अतो हैं यहाँ से बहुत सी trains पास होती है यहाँ पर कुल 6 platforms है पीलिवीद junction से एक rail mark भी शैजानपुर junction में आकर मिलता है अलीगर junction दिल्ली हावडा मुख rail mark पर इस्थित अलीगर junction में कुल 7 platforms है अलीगर junction में एक rail mark दिल्ली से एक rail mark कानपुर और एक rail mark बरेली से आकर मिलता है यह तीन rail markों का junction है अलीगार जंक्षन तमाम आदनिक सुविधाओं से परिकोन हैं यहां से बहुत सी प्रमुक रेलगाणिया पास होती है फिर आता है टूनला जंक्षन दिल्ली हावडा मुक रेल मार्क पर इस्थे टूनला जंक्षन में भी कुल साथ प्लेटफॉर्म्स हैं तूनला जंक्षन आगरा शहर से 25 किलोमेटर की दूरी परिस्थे थे तूनला जंक्षन एक टेक्निकल हाल्ट भी है यहां से ट्रेनों में रेलवे स्टाफ चेंज होता है अगर किसी ट्रेन में भलाई पैसेंजर स्टाफ ना भी होत लेकिन टेक्निकल स्टाफ होने की बज़े से यहां ट्रेन जरूर रुपती है इसलिए आपने देखा होगा दिल्ली कानपुर नॉन स्टाफ ट्रेन्स भी तूनला में रुपती है अगला इस्थान है गोंडा जंक्षन का लखनव बस्ती गुरकपूर मुक रेलमार्ग पर इस्थित गोंडा जंक्षन नौर्थ इस्टन रेलवे का प्रमुक इस्टिशन है गोंडा जंक्षन में पांच प्लेटफॉर्म्स हैं यहाँ प्लेटफॉर्म्स बले पाँच हैं लेकिन यहाँ ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है। गुंडा में एक रेलमार्ग बहराईच और एक रेलमार्ग बल्राम्पूर से भी आकर मिलता है। अगला स्थान है सहारनपूर जंक्षन, सहारनपूर जंक्षन मुरादबाद अंबाला मुख रेलमार्ग परिस्थित है, यहां कुल 6 प्लेटफॉर्म्स हैं, सहारनपूर जंक्षन दिल्ली से वाया मेरट और वाया शामली रेलमार्गों से कनक्टेड है, यहां से बहुत सी प प्रमुक रेलमार्गों पे इस्थित आगरा क्रेंट इस्टेशन बारत की टॉप रेलवे बुकिंग स्टेशन में भी एक है यहां विदेशी पैसेंजर्स लोड भी अधिक है तमाम राज़ानी स्रिताबदी समय बहुत सी ट्रेनें यहां से गुजरती है अगले स्थान पर आ कलावा काजियबाद जंक्षन में साहिबवाद, मेरट और मुरदवाद से भी रेलमार्ग आके जुड़ते हैं दिल्लिष के नजदीक होने के कारण ट्रेनों और पैसेंजर्स का लोड यहां बहुत अधिक रहता है अगले स्थान आता है बरेली जंक्षन बरेली जंक्षन म मुरदवाद लखनाव रेलमार्ग पर इस्थित एवन क्लास का जंक्षन है यहां को छे प्लेटफॉर्म से हैं बरेली जंक्षन पांच रेलमार्गों का जंक्षन है बरेली जंक्षन में एक लाइन मुरदवाद से एक लाइन लखनाव से एक लाइन काजगन से एक लाइन और एक लाइन इजट नगर से आकर मिलती है बरेली जंक्षन में छे प्लेटफॉर्म में से दो प्लेटफॉर्म नौर्थ इस्टन रेलवे के ट्रेंस के लिए है ट्रेंस एंड पैसेंजर्स का लोड बहुत जादा है बरेली जंक्षन में बहुत सी ट्रेंस ओरिजिनेट और टेर्मिनेट भी होती है यहां कम से कम दो प्लेटफॉर्म्स की और आवशक्ता है बरेली जंक्षन तमाम आधुनिक सुविदाओं से परिपूर है रैंकिंग में अगला स्थान आता है मुरादवाद जंक्षन का मुरादवाद जंक्षन नॉर्धन रेल्वे का डिवीजन होने के साथ साथ पश्चमी उत्रप्रदेश का एक बड़ा रेल्वे जंक्षन भी है मुरादवाद जंक्षन में कुल साथ प्लेटफॉर्म्स हैं मुरादवाद जंक्षन दिल्ली से 157 किलोमेटर की दूरी पर है यहां बरेली से, अंबाला से, दिल्ली से, चंदोसी से और रामनगर से रेलमार्क आकर मिलते हैं राजधानी, शताबदी, गरीबर, डबल डेकर समेट बहुत सी प्रमक ट्रेनें यहां से पास होती हैं मुरादवाद जंक्षन आधुनिक सुविधाओं से परिपून है रैंकिंग में अगला स्थान आता है मतुरा जंक्षन का मतुरा जंक्षन दिल्ली आगरा रेलमार्क परिस्थित है यहां कुल 10 प्लेटफॉर्म से है जिन में से एक प्लेटफॉर्म व्रिंदवन डेल बस के लिए है मतुरा जंक्षन में कुल 7 रेलमार्क आकर मिलते हैं इस लिहास से मतरा जंक्षन देश का सबसे बड़ा रेलव जंक्षन भी है दिल्ली से साउथ इंडिया जाने वाले रेल मार परिस्तित मतरा जंक्षन में एक रेल मार कासकन से एक बरेली से एक भरतपुर से एक रेल मार अच्छनेरा से एक रेल मार अलवर से और एक रेल मार व दिल्ली से साउथ इंडिया में जाने वाले रेलमार्ग पर रिष्थे थे इसके अलवा यहां एक रेलमार्ग प्रियागराज से और एक रेलमार्ग कानपुर से आकर मिलते हैं यहां राजधानी शिताबदी समेत प्रमुक ट्रेनों के हॉल्ट हैं अगला स्थान आता है लखन अगला इस्थान है वारानासी जंक्षन वारानासी जंक्षन एक बड़ा और मुख रेल्वे जंक्षन है यहां कुल 10 प्लेटफॉर्म्स है और 2 प्लेटफॉर्म्स अंडर कंस्ट्रक्षन में वारानासी जंक्षन भारत के लगबग सभी प्रमुख शेहरों से रेल्मार्क दोरज जुड़ा हुए वारानासी जंक्षन से राजदानी शताबदी समेट लगबग 300 ट्रेने प्रति दिन गुजड़ती हैं और वंदे भारत एक्स्प्रेस करीब राज समेट 30 ट्रेने वारानासी से उरिजिनेट होती हैं अगला इस्थाने प्रियागराज जंक्चन का, प्रियागराज जंक्चन हावरा दिल्ली मुख और अतिवियस्त रेलमार्क पर इस्थित है, यहां भी 10 प्लेटफॉर्म्स हैं और 2 प्लेटफॉर्म्स अंडर कंस्ट्रक्शन में हैं, प्रियागराज जंक्चन नौर्ट सेंट जंक्षन में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रेलवे प्रेटफॉर्म भी है गोरपपुर जंक्षन से बहुत सी प्रमुक ट्रेने पास होती हैं और यहां से ओरिजिनेट होने वाले ट्रेन्स की संक्या भी बहुत ज्यादा है अगला स्थान आता है पंदित दीन द्याल उ लेलवे जंक्षन्स में से भी एक है गैल टेफिक और पैसेंजर स patent यहां बहुत अधिक है पहले स्थान पर काविज है कानपुर Central कान闪ुर गैल वे शेशन भारत के पांच सेंट्रल रेलवे शेशनों में से एक है और भारत का तीसरा सबसे व्यस्ट रेल्वे जंक्षन है यहां कुल 10 प्लेटफॉर्म्स है दिल्ली हावडा अती व्यस्ट रेल्वे जंक्षन है पर इस्थित कानपूर सेंट्रल में लखनाव जांसी और फरुकवास से रेल्वे जंक्षन होते हैं उमीद दोस्तों आपको यह जंकरी पसंद आई होगी ट्रेंस और ट्रेवलिंग से लिलेटेट वीडियोस के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें वीडियो के अंद तक बने रहने के लिए धन्वाज जै भारत जै रेल